ये ओम प्रकाश राजभर जी और उनके पदाधिकारी खुद कंफ्यूजन में हैं। जब वो लोग कंफ्यूजन है चाबी और छड़ी को लेकर के, तो समझ लीजिए कि जनता क्या होगा।
नाम पर
ये लोग बुलडोजर चल रहा था इसी कासमाबाद चौराहे जहूराबाद में, मध्यांतर है, हेड है जहूराबाद का, लेकिन ओम प्रकाश इतना निर्दयी, इतना कसाई कि एक मिनट के लिए चौराहे पे खड़ा होना मुसाफिर नहीं समझे।
हम्म। विधायक राजभर
मानता हूँ कि आप बुलडोजर को नहीं रोक सकते हैं, रसना वाला आपका भी घर गिर जाएगा, डर के मारे नहीं खड़ा होंगे।
समझे वो। यानी आप कहना चाह रहे हैं कि उनका अवैध है कार्यालय?
बिल्कुल बिल्कुल, इसीलिए तो भाजपा वो ज्वाइन कर लिए, अपने घर को बचाने के लिए, जो 18 टिकट बेचे थे उस माल को बचाने के लिए, अपने बेटे को सांसद विधायक बनाने के लिए, सत्ता में बैठकर मलाई खाने के लिए गए। और क्या करने गए? वो कहते थे कि राजभर का लड़का पुलिस और दरोगा ना बनी, कहिया बनी।
नमस्कार, मैं हूं मदन राज और आप देख रहे हैं राज तक न्यूज। मैं इस समय जहूराबाद विधानसभा में हूं। हमारे साथ हैं अखिलेश यादव की दीवाना ओम भाई टैटू वाले। तो बात करेंगे अभी ओम भाई से। राज तक न्यूज़ चैनल में आपका स्वागत है।
बहुत बहुत राज चैन-, चैनल को भी और जितने आपके दर्शक देख रहे हैं आप लोगों को भी दिल से धन्यवाद दीवाना की तरफ से।
अ, दीवाना जी, एक सवाल है कि शुरुआत ओम प्रकाश राजभर से करूंगा। उनका नई टीम घोषणा हुई है, लेकिन चाबी की जगह छड़ी है, इस पर क्या कहेंगे?
देखिए, ओम प्रकाश राजभर जी और उनके पदाधिकारी खुद कंफ्यूजन में हैं। जब वो लोग कंफ्यूजन है चाबी और छड़ी को लेकर के, तो समझ लीजिए कि जनता क्या होगा। ये लोग कंफ्यूजन है कि कहाँ रहें, इसी तरह से किस दल में रहें, कहाँ से हमको जाने से फ़ायदा हो जाएगा। ये लोग सिर्फ कंफ्यूजन में जी रहे हैं। और ईमानदारी ये है कि जहूराबाद में जो आकर जिएगा वही असली नेता होगा। जहूराबाद के नेता लोगों ने विधायक बनाया, तब जाकर वो मंत्री बने हैं और सदन में जाकर के मलाई काटने का काम कर रहे हैं।
अच्छा, आप भी जहूराबाद से हैं, कितना विकास हुआ है जहूराबाद में?
विकास के नाम पर बुलडोजर चल रहा था इसी कासमाबाद चौराहे जहूराबाद में, मध्यांतर है, हेड है जहूराबाद का, लेकिन ओम प्रकाश राजभर विधायक इतना निर्दयी, इतना कसाई कि एक मिनट के लिए चौराहे पे खड़ा होना मुसाफिर नहीं समझे।
हम्म।
वो मानता हूँ कि आप बुलडोजर को नहीं रोक सकते हैं, रसना वाला आपका भी घर गिर जाएगा, डर के मारे नहीं खड़ा होंगे।
यानी आप कहना चाह रहे हैं कि उनका अवैध है कार्यालय?
बिल्कुल बिल्कुल, इसीलिए तो भाजपा वो ज्वाइन कर लिए, अपने घर को बचाने के लिए, जो 18 टिकट बेचे थे उस माल को बचाने के लिए, अपने बेटे को सांसद विधायक बनाने के लिए, सत्ता में बैठकर मलाई खाने के लिए गए। और क्या करने गए? वो कहते थे कि राजभर का लड़का पुलिस और दरोगा ना बनी, कहिया बनी। दोहरौआ मंत्री बन गई हव, कहिया बनी। क गो राजभर के विधायक बनौल, सांसद बनौल, आ पूछत है कि मंत्री बन गए क गो के दरोगा बनावत हव, पुलिस बनावत हव, कहिया बनैब? एक बेर औरी विधायक बनावल जी जहूराबाद से तब बनैब। हमनी का चूतिया समझत हव जहूराबाद वालन के, ए बेरी जहूराबाद में उनका जमानत जब्त हो जाई।
तो हम जो बोल रहे हैं कि उनका अपना केंद्रीय कार्यालय बचाने के लिए चले गए भाजपा में, तो ये कोई प्रूफ है कि बस हवा हवाई अब बात करें?
सत्ता की मलाई खाना तो मान लीजिए, सत्ता की मलाई खाना ये इंसान जानता है। विकास पुरुष नहीं, विनाश पुरुष। जहूराबाद में दो बार इनके, इनके नाम पर, इनके मोहर पे हम लोगों ने मोहर लगा करके एक बार भारतीय जनता पार्टी से, एक बार समाजवादी पार्टी से जीता कर सदन में हम लोगों ने भेजा। लेकिन ये इतना नकारा और निकम्मा विधायक निकला जहूराबाद का कि यहीं देख लीजिए, इसीपुर रोड समाजवादी पार्टी की सरकार थी और समाजवादी पार्टी का विधायक ने चौतरफा सड़क बनाया, उस सड़क की ये मरम्मत नहीं कर पा रहे हैं। सड़क और विकास ये क्या करेंगे, मैं बता दे रहा हूँ।
चले जाइए bank of India Isipur road मार्ग में, रोड उड़ गया है, समाजवादी सरकार में बना था, चित्ती नहीं साट पा रहे हैं। ब्लॉक के सामने चले जाइए कासमाबाद रसना रोड मार्ग में, चित्ती नहीं साट पा रहे हैं, इतने इतने गड्ढे, ई रिक्शा चलने में दिक्कत हो रहा है। क्या इन लोग को बताएं। दीनबंधु रॉयल मेडिकल के सामने चले जाइए कासमाबाद पुरानी बाजार में, ऐसे ऐसे घटना, ये लोग जो समाजवादियों का काम है उसको सुरक्षित नहीं कर पा रहे हैं, उसको नहीं बचा पा रहे हैं। इन लोग से विकास का उम्मीद करना कहीं ना कहीं खतरा से खाली नहीं है, ये लोग नहीं विकास कर पाएंगे।
अच्छा ओम जी, आप कह रहे हैं कि ओम प्रकाश राजभर जी यहाँ के विधायक हैं, तो यहाँ के सांसद अफजल अंसारी भी दस साल है, उनका भी कोई काम है तो बताइए थोड़ा।
बिल्कुल है, बिल्कुल है अफजाल अंसारी का। और एक चीज़ सबसे बड़ा काम मैं बता दे रहा हूँ कि अफजाल अंसारी एक जगह बने रहे, जिसके सिंबल से जीते।
कौन सा काम? यही काम है।
सुनिए, सबसे बड़ा ईमानदारी होता है, जिसके सिंबल से जीते वहीं बने रहे। और ये कहते हैं कि विकास कराने के लिए सत्ता पक्ष में रहना जरूरी है, मंत्री बनना रहना जरूरी है। आप उम्मीद उसी से करेंगे जो सत्ता में रहता है, विपक्ष काम नहीं कराएगा, जनता शांत रहेगी। जब ओम प्रकाश राजभर पाँच साल, एक मिनट सुन लीजिए, निधि का काम मैं बता रहा हूँ, निधि तो इनका भी आता है, ऐसा नहीं है, लेकिन ओम प्रकाश राजभर जी हमेशा सत्ता में भाग के जाते हैं, यही बहाना बनाते हैं कि मैं विकास कराने के लिए जाता हूँ।
लेकिन निधिया तो जी,
तो जब आप जाते हैं तो आपका विकास दिखता क्यों नहीं है? अफजाल अंसारी का आपने नाम लिया, अफजाल अंसारी पे बुलडोजर चल रहे हैं, मुकदमे हो रहे हैं, लेकिन अफजाल अंसारी ने कभी हथियार नहीं डाला, घुटना नहीं टेका, दल बदलने का काम नहीं किया। जहां है वहीं वो इंसान आज भी चट्टान की तरह खड़ा है।
लेकिन उनका विकास आप बताए नहीं ओम जी।
विकास निधि का विकास आप पूछ रहे हैं ना, तो निधि वो चोरी नहीं करते, उनका निधि का विकास आप निकाल लेंगे, पूरा ब्यौरा निकल के आपके सामने आ जाएगा।
बिल्कुल नहीं, कोई काम तो बताएंगे तब ना।
और इनका भी निधि निकाल लेंगे आप तो इनका भी ब्यौरा निकल के सामने आ जाएगा। और इनका दो काम इनके नेताओं से पूछेंगे, जब हम लोग अपनी बात सच्चाई धरातल पर रख देते हैं समाजवादी पार्टी के नेता, तो इनके नेता कहते हैं कि वायरल होने के लिए बोलते हैं। और इनके जैसे ये दल बदलू, उनके कार्यकर्ता वैसे दल बदलू, दस हज़ार फेसबुक पर लोग जुड़ जाते हैं तो ब्लूटूथ खरीद के लगाते हैं, छः महीना छः महीना के बाद छः सौ निन्यानवे नहीं भर पाते हैं। क्या बतियाएंगे ये सब?
तो कमाओ कि मैं फिर वही बात दोहरा रहा हूँ कि अफजाल अंसारी का दस साल हुआ, कोई अच्छा ऐसा काम बताइए कि जो गाजीपुर में सच में धरातल में काम किया दस साल में।
उस तरह से तो पूछेंगे तो उत्तर प्रदेश में विपक्ष का काम आप लोग पूछ रहे हैं, पूछेंगे एक व्यक्तिगत विषय में सत्ता पक्ष काम कराता है ना।
नहीं नहीं, निधि की बात कर रहा हूँ, लेकिन निधिया का तो पैसा आता है ना।
निधि का पैसा आप ब्यौरा लेंगे तो अफजाल माननीय अफजाल अंसारी जी दे देंगे आपको। निधि ऐसा थोड़े कि चोरी करके ले गए होंगे, ब्यौरा निकलवा लीजिए। अफजाल अंसारी का निधि मैं नहीं दे सकता हूँ, प्रकाश राजभर का निधि मैं इसलिए मैं खोद दे रहा हूँ कि मैं जहूराबाद में हूँ। निधि में अगर उनका काम होता तो मुझे दिखाई देता, और मैं बलिया में हूँ। आप, आप पत्रकार महोदय भूल रहे हैं कि जहाँ से आप हमारा डिबेट ले रहे हैं ये अफजाल अंसारी का सांसदीय क्षेत्र नहीं है।
वो बात डिबेट तो कहीं से भी हो सकती है, लेकिन लेकिन आप हैं
तो जा करके डिबेट कहीं से हो सकता, जाकर गाजीपुर में पूछ लीजिए, बता देंगे। बलिया में पूछिए, मैं बता दूंगा। बलिया में अब तक भारतीय जनता पार्टी के सांसद लोग थे, कासमाबाद चौराहे पे चौड़ीकरण का पैसा आया था, देख रहे हैं चौड़ीकरण हुआ है ना, कहाँ गया पैसा?
हम्म,
वो पूजा हवन सब हो गया, चौड़ीकरण कहाँ गया?
यानी बोलेंगे घोटाला चल रहा है।
मैं नहीं बोलूँगा, लेकिन गया कहाँ?
पूजा हवन सब हुआ, गया कहाँ? उसी तरीके से जहूराबाद वालों को कुछ हाथ नहीं लगा है, सिर्फ और सिर्फ हवाबाजी के।
अच्छा ओम भाई बताइए कि समाजवादी को लोग नकार क्यों रहे, पीछे रीजन क्या है?
किसको नकार रहे हैं?
सपा, सपा को
नकार रहे हैं जब दो कदम अगर पीछे कोई हटता है तो ये मत सोचिए कि शेर डर गया और भाग गया।
जी।
दो बार हम लोग जरूर चुनाव हारे, लेकिन तीसरी बार हम लोग तीसरी पार्टी बनकर उभरे। इसी यहीं की जनता ने बनाया, क्योंकि हम लोग टिकाऊ लोग हैं, हम लोग बिकाऊ लोग नहीं हैं। हम लोग बने रहे, हार हो या जीत हो, जनता के साथ थे, खड़े थे। जनता ने आखिरकार जनता को समझ में आया कि आज का आज लोकतंत्र और संविधान कोई बचा सकता है तो उस नेता का नाम श्री अखिलेश यादव है। और जनता ने, यूपी की जनता ने वर्तमान सरकार को हरा करके समाजवादी पार्टी को जिता करके देश की तीसरी पार्टी बना दी। ये जनता ने ही बनाया है। किसने कहा कि जनता नकार रही है?
अभी आप बोले संविधान की बात बोले तो संविधान और आरक्षण के नाम पर समाजवादी तो सैंतीस सीट जीत गई, लेकिन जहां दलितों पर अत्याचार हो रहा है समाजवादी वाले खड़े नहीं हो रहे हैं, पीछे का रीजन क्या है?
अत्याचार हो रहे हैं, इसका मतलब आप मान रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार में अत्याचार हो रहे हैं। पत्रकार महोदय, इसी के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। सरकार भारतीय जनता पार्टी की, सुनिए, अत्याचार हो रहे हैं, मान रहे हैं आप?
तो फिर स, फिर सपा वाला खड़े नहीं हो रहा, मान रहा हूँ, क्यों नहीं मानूंगा?
मान रहे हैं ना? बहुत बहुत धन्यवाद कि आप जैसे शेर दिली पत्रकार की आप मान रहे हैं कि सरकार में अत्याचार दलितों पे हो रहे हैं, तो समाजवादी लोग अत्याचार नहीं होने देंगे। इसीलिए हम लोग कह रहे हैं कि संविधान को बचा, कहाँ नहीं खड़े हो रहे हैं, किसकी आवाज़ नहीं उठा रहे हैं।
कहाँ खड़े, कहीं खड़े नहीं हो रहे हैं आप लोग। बहुत जगह हम लोग, बहुत जगह हम लोग खबर किए, लोग सपा वाले आए नहीं।
यहाँ तक कि सुनिए, यहाँ तक कि हम लोग की आवाज़ उठाना इतना दर्द और पीड़ा बन गया है कि ये लोग कह रहे हैं कि समाजवादी लोग को विकास में रोरा पड़ रहे हैं। कल महान पुरुष पे माल्यार्पण करना था हमारे नेता श्री अखिलेश यादव को, वहाँ माल्यार्पण करके जो लोग लोकतंत्र को रोक रहे हैं, लोकतंत्र को खतरा पैदा कर रहे हैं, वो लोग संविधान नहीं बदल देंगे। आपसे मैं पूछूंगा, क्योंकि आप निष्पक्ष पत्रकारिता कर रहे हैं, आप मान रहे हैं कि भारतीय जनता पार्टी दलितों पे अत्याचार कर रही है, इसलिए मैं आपसे पूछ रहा हूँ कि ये बता दीजिए आप कि भारतीय जनता पार्टी में जितने लोग पिछड़े के नेता हैं, खासकर ओम प्रकाश राजभर, ये कहते थे कि आरक्षण और संविधान और हक अधिकार नहीं मिला तो अगली बार भारतीय जनता पार्टी को मैं लात, मंत्री पद को लात मार के आया था। इस बार कौन इनको आरक्षण मिला, क्या बचा, कितने राजभर को दरोगा बनाए, कितना इनका हक अधिकार मिला कि ये मंत्री पद का शपथ ले लिए। ये मैं आपसे अगली बार मुलाकात, और ज़्यादातर आपका चैनल पे आपका उन्हीं का चलता है, आज मुझे मौका मिल गया इस चैनल पे, मैं बहुत अपने आप को धन्यवाद समझता हूँ।
ठीक है, ओम जी भी बोले ओम प्रकाश जी की बात, तो लोग ये भी बोलते हैं कि अखिलेश जी फिर पिछड़ा के नाम पे तो वोट लेते हैं, लेकिन सिर्फ उनको यादव ही दिखाई देता है, राजभर चौहान बिंद ये नहीं दिखता है, क्यों?
जी जी। ये यही बात है, ये यही बात है कि अखिलेश यादव पे आप बोल सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। जब अखिलेश यादव की सरकार होती है तो जिसको जिस मैं क्या कहूँ, वो भी बोलता है कि सिर्फ थाना यादव चलाते हैं, लेकिन आज अखिलेश यादव की सरकार नहीं है और आपकी, और वो लोग जो बोलते हैं कि यादव चलाते हैं, उनकी हिम्मत नहीं है, उनकी माँ ने दूध नहीं पिलाया है कि आज बोल दें कि थाना कौन चला रहा है।
कोतवाली कौन चला रहा है? बोलो, आज आज हिम्मत नहीं है। लेकिन जब अखिलेश यादव सत्ता में होंगे तो आप लोग बोल सकते हो, क्योंकि अखिलेश यादव शेर दिल शेर दिल सीएम होता है, जो आज़ादी देता है। आज़ाद देश के आज़ाद नागरिक को आज़ादी है, जो बोलना है बोलो, हमें कोई गम नहीं, सच को सच को आँच नहीं होता है। लेकिन इस समय थाना कौन चला रहा है, कोतवाली कौन चला रहा है, बोल कर दिखाओ। उठा लिए जाओगे पत्रकार, और इस तरह से मत कहा करो कि भारतीय जनता पार्टी दलितों पे अत्याचार कर रही है। नहीं तो नहीं, आपने अभी कहा, आप भी उठा लिए जाओगे।
मैं तो ये कहा नहीं कि भारतीय जनता पार्टी, मैं कहा कि जो मैंने कहा कि जो दलितों पर अत्याचार है, नहीं नहीं सुनिए मैं क्या बोला हूँ कि दलितों पर अत्याचार हो रहा है उसमें आप लोग जाते नहीं जाए, जाते नहीं हैं,
अब भागिए मत, देखिए हो रहा है ना, हो रहा है तो हम, हो रहा है अगर दलितों के साथ हम लोग जहाँ जाते हैं, जो सुनिए, जहाँ भी जाते हैं हम लोग, हम लोग समाजवादियों पर भी मुकदमा होता है, हमारे नेता पे उंगली उठाई जाती है।
कहाँ खड़े रहते हैं। लेकिन आप लोग अभी जैसे संविधान बचाओ यात्रा निकाली गई थी हर जिले जिले में, लेकिन समाजवादियों ने उसमें गया नहीं, भाग नहीं ले लिए, उसमें भाग नहीं लिया आप लोग।
आज भी निकाली जा रही है, आज भी निकाली जा रही है। ये तो भारतीय जनता पार्टी के लोग कह रहे हैं कि संविधान खतरे में ही नहीं है। चलिए आप एक और बात बता दीजिए कि सरकार बनाने के लिए दो सौ बहत्तर तिहत्तर सीट केंद्र में चाहिए कि चार सौ चाहिए?
वो तो भाई नारा है, नारा लगा तो उसमें क्या है, भाजपा वाले ने गए
नारा किसने नारा लगाया? किसी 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 गांव के एक प्रधान ने नागरिक नारा नहीं लगाया।
तो, तो तो भाजपा वाले लगाए ना,
देश के, सुनिए, भाजपा वाले नहीं, देश के प्रथम कुर्सी प्रधानमंत्री जी ने यह नारा लगाया था।
तो तो वो ये तो ये भी सोचेंगे क्यों ना मैं पूरा पूरा सीट जीत जाऊं, तो उसमें क्या है, नारा लगाने से क्या होगा?
पूरा सीट जीत के क्या करेंगे, सरकार ही ना बनाएंगे, तो दो सौ तिहत्तर बनाइए ना।
तो क्या आपको लग रहा है कि 400 यानी संविधान बदलने के लिए?
चार सौ पार जिस दिन सदन में ये लिखा अनुच्छेद है, चार सौ पार जिसके पास बहुमत होगा वो संविधान को बदल सकता है, मनमानी कर सकता है, लोकतंत्र को राज राजतंत्र में बदल सकता है।
हम्म। अच्छा संविधान, अच्छा ओम भाई बता, आखिरी सवाल कि ये बताइए कि क्या संविधान अब तक नहीं बदला गया है?
संविधान देखिए, अब तक जो भी सरकारें थी संविधान की तरफ नहीं ताकती थी, पहली बार संविधान का नाम लिया गया।
हम्म।
सब क्यों सवाल ये उठा, सुनिए मेरी, सुनिए, नहीं नहीं कर पाएंगे ना रोज।
स, स, संविधान में छेड़छाड़ किया नहीं गया, किया हुआ कि नहीं हुआ है, कितनी बार हुआ है?
सुनिए, पहले पूर्ण बहुमत की सरकार नहीं आई, सबको मालूम है। और अब तक, अब क्यों नहीं आ रहा है रात को, रात को आठ बजे नोट बंद, तो ये बंद तो वो बंद, मन की बात क्यों नहीं कर रहे हैं, क्या कारण है?
मन की बात तो आता है अभी भी, संडे को आता है।
अरे नहीं, मन की बात अब ढंग की बात आता है, अब मन की बात नहीं आता है। थोड़ा सा और जनता जागरूक हो जाती, वो लोग जागरूक हो जाता है। कुछ हमारा वोट तो ऐसे रुक गया ना कि क्या वोट देने जाएं, ईवीएम को देंगे तो वही जीत जाएंगे। कुछ
अच्छा जब जब जीतेंगे तो ईवीएम सही है, हारेंगे तो ईवीएम गलत हो जाता है, ऐसा क्यों?
नहीं नहीं, हम समाजवादी लोग समझ चुके हैं कि मामला मामला कहाँ से है।
क्या समझ गए?
जो अगोरेगा वो जीत के जाएगा। सनातन पांडे बलिया हमारे सांसद, अगर अगली बार अगोर देते तो अगली बार वो सांसद हो जाते। इस बार खड़े थे, सब देखिए जीत के गए हैं।
तो कौन हरवा रहा है?
ये ये आप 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 घूम रहे हैं हमसे अच्छा, हमसे पूछेंगे कौन हरवा रहा है।
अभी तो आपको लग क्या अगोरना पड़ेगा।
मैं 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 देखिए, मैं जहाँ तक हूँ उतनी लेवल की बात करूंगा, और अपने विधानसभा में पूछेंगे तो मैं बता दूंगा। विकास दो काम बता दीजिए। समाजवादी पार्टी की सरकार थी, समाजवादी विधायक के अलावा जहूराबाद में अगर किसी विधायक का काम है तो हमें बता दीजिए, दो काम बता दीजिए। जानते हैं क्या कहते हैं ओम प्रकाश राजभर के कार्यकर्ता नेता, दल बदलू नेता, दल बदलू कार्यकर्ता, पानी टंकी गड़ रही है गांव-गांव में। जो प्रधान गड़वा रहे हैं उसको कह रहे हैं कि पानी टंकी हमारे गांव में गड़ रहा है। अरे यार, गांव हमारे गांव में भी पानी टंकी गड़ रहा है, कोई ऐसा गांव नहीं जहां पानी टंकी ना गड़े। हैं, उसको बार ओम प्रकाश राजभर करवा रहे हैं पानी टंकी को। ओम प्रकाश राजभर अभी भाजपा में नहीं गए थे तो पानी टंकी वाली सुविधा पारित हो गई थी।
अच्छा ओम जी, अभी बोले ईवीएम की बात आ कि ईवीएम की बात बोले, लेकिन वो लोग बोलते हैं कि जो लोग पेटी लेके भागते थे वही ईवीएम बंद कराने की बात करते हैं।
तो सुनिए, वो लोग तो बंद कराने की बात करते हैं तो बंद कर दीजिए, नहीं लगे भाग पाएंगे। हमारे नेता ने तो कह दिया कि अगर अस्सी के अस्सी भी सीट हम जीत, जीत जाएं तो इलेक्ट्रॉनिक ईवीएम पे हमें भरोसा नहीं है।
यानी अस्सी जीतने के बाद फिर इस्तीफा दिला देंगे।
कह दिया उन्होंने कि अगर हमारा सैंतीस नहीं, जिस दिन सैंतीस सीट आई थी मीडिया ने आपसे पहले सर नेशनल मीडिया ने सवाल किया, उन्होंने जवाब दिया बिल्कुल। और जहुराबाद में आप घूम लेंगे तो कुछ नहीं भेटाई देगा। इसी कासमाबाद चौराहे पे मैंने कहा ना, बुलडोजर चला, कोई मंत्री हैं विधायक के हैसियत से खड़ा हो जाते, उनके विधानसभा क्षेत्र में चल रहा था, खड़ा होकर के संवेदना दे देते। यहाँ की लोग ये कन्फ्यूजन में, यहाँ की जनता ये है कि जब रजिस्ट्री कराने गई है तो चालीस फुट छोड़ करके रोड से, लेकिन आज की डेट में साठ फुट लिया जा रहा है, तो जो रजिस्ट्री कराया है बीस फुट का उसका पैसा कौन देगा? या साठ फुट लिया जाएगा या चालीस फुट लिया जाएगा। पहली बार जब नापी आई थी इस चौराहे पे तो तीस फुट लिया गया, दूसरी बार आई तो चालीस फुट लिया गया, जब तीसरी बार आई तो साठ फुट ले लिया गया। जनता यहाँ की डरी हुई है, सहमी हुई है कि गलती से एक बार और नापी ना आ जाए, नहीं तो अस्सी फुट लेने लगेंगे और कासमाबाद साफ हो जाएगा।
चलो ठीक है, चैनल पर समय दिए बहुत बहुत धन्यवाद।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका भी।
बता दें ओम जी हैं बहुत कट्टर समाजवादी और अखिलेश यादव जी के दीवाने। इनका कहना कि जहूराबाद में कोई काम ओम प्रकाश राजभर नहीं किए हैं।
मंत्री पद छोड़कर आए थे, विधायक बने थे माननीय ओम प्रकाश राजभर विधायक जी, हमारी आवाज़ पहुंच रही है तो इस बार मंत्री बनकर आएंगे, जहूराबाद में विधायक नहीं बन पाएंगे, ये हमारा दावा है और यहाँ की जनता रोकेगी।
हम्म।
चाबी पहले इनका चाबी है कि छड़ी, पहले कंफ्यूजन कर लें। पदाधिकारियों की घोषणा कर दिए हैं और ये कह रहे हैं कि हमारा चुनाव निशान चाबी है और उस पर देखेंगे जिस पे घोषणा पत्र आया हुआ है उनके पैट पे छड़ी है।
छोड़िए,
अभी खुद कंफ्यूजन है तो जनता को कहाँ से कर पाएंगे।
चलिए ठीक है। तो इनका दावा है कि जब 2027 का विधानसभा आएगा तो ओम प्रकाश राजभर हैट्रिक नहीं लगा पाएंगे। बाकी आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। ऐसे ही खबरों के लिए राज तक न्यूज़ चैनल देखते रहिए।